नमस्कार दोस्तों, मैं advocate Vishnudhari Singh, Vishnudhari Singh legal channel में आप सभी दर्शकों का स्वागत करता हूं। आज रविवार है, आप दोस्तों जानते हैं कि प्रत्येक रविवार को मेरा क्वेश्चन आंसर सीरीज होता है, जिसमें आपके चुनिंदा प्रश्नों का उत्तर मैं अपने इस वीडियो के माध्यम से दिया करता हूं। तो आइए दोस्तों, बिना समय गंवाए आपके प्रश्नों का उत्तर देना शुरू करूं। पहला प्रश्न है संतोष शर्मा जी का। इन्होंने अपने प्रश्न में कहा कि मेरे परदादा का नाम खतियान में है, लेकिन उसमें मेरे परदादा जी का टाइटल गलत चढ़ गया है। ऐसी परिस्थिति में उसमें सुधार करने के लिए मैं क्या करूं? उत्तर में मुझे कहना है संतोष शर्मा जी, आप एक एप्लीकेशन उस टाइटल सुधार का लिखें, उस टाइटल का प्रमाण भी आप दें, जैसे आधार कार्ड हुआ या पिताजी का या दादाजी का और भी कोई कार्ड हो जिससे यह साबित हो कि उनका टाइटल यह न होकर के यह था, यानी शर्मा न होकर के सिंह था। इस तरह की बात लिखें कि इसमें सुधार कर दिया जाए और उसके साथ खतियान की एक कॉपी लगाएं जिस खतियान में आपके दादाजी के टाइटल गलत चढ़ गया है। इस तरह का एप्लीकेशन बनाकर आप कौंसिल, जिला कंसोलिडेशन ऑफिसर के यहाँ जमा करें, क्योंकि जिला कंसोलिडेशन ऑफिसर को ही अधिकार है कि खतियान में फेरबदल कर सके। कंसोलिडेशन ऑफिसर आपके जिला में बैठते हैं। एप्लीकेशन पाने के बाद वह जांच करेंगे। जांच उपरांत सही पाए जाने के बाद आपके दादाजी के टाइ टाइटल में सुधार कर दिया जाएगा। अगला प्रश्न है प्रभु नारायण गुप्ता जी का। इन्होंने अपने प्रश्न में कहा कि क्या अनिबंधित वसीयत यानी अनरजिस्टर्ड विल मान्य है? क्या अनिबंधित वसीयत यानी अनरजिस्टर्ड बिल का प्रोबेट कराया जा सकता है? उत्तर में मुझे कहना है प्रभु नारायण गुप्ता साहब, विल चाहे अनरजिस्टर्ड हो या रजिस्टर्ड हो वो मान्य है। बिल एक सादा पन्ने पर भी होता है, वसीयत एक सादा पन्ने पर भी होता है, वो मान्य माना जाता है। और अनिबंधित वसीयत का भी प्रोबेट कराया जा सकता है। शर्त है वसीयत की गई संपत्ति पाक साफ हो। अगला प्रश्न है राजेश जी का। इन्होंने अपने प्रश्न में कहा कि जब हम लोग नाबालिग थे तो पिताजी ने सारी पैतृक संपत्ति को बेच दिया, अब हम लोग बालिग हो गए हैं, क्या अब उस संपत्ति को हम लोग वापस ले सकते हैं? उत्तर में मुझे कहना है राजेश जी, आप निश्चित वापस ले सकते हैं, लेकिन आपको यह साबित करना होगा कि पिताजी ने वह संपत्ति अपनी अय्यासी में बेचा, परिवार के विकास या आप लोगों के पोषण पालन करने के लिए नहीं बेचा, आप लोगों के पढ़ाई लिखाई दवा या आपके विकास के लिए नहीं बेचा। अगर इन सब कार्यों के लिए पिताजी ने आपकी पैतृक संपत्ति नहीं बेचा, वो अपने अय्यासी के लिए बेचे हैं, तो इन सब कार्यों को करने के लिए अगर आपके पिता ने संपत्ति बेचा है तो आपकी संपत्ति निश्चित तौर पर वापस हो जाएगी। लेकिन शर्त है इसके लिए कि आप जिस दिन बालिग हुए हैं उसके तीन साल के अंदर में सिविल कोर्ट में टाइटल डिक्लेरेशन सूट का मुकदमा करें। अगला प्रश्न है ठाकुर देवदास साहब का। इन्होंने अपने प्रश्न में कहा कि मेरी माताजी विधवा हैं, पिता की संपत्ति में हिस्सा लेने के लिए उन्होंने कलेक्टर के यहाँ आवेदन दिया। कलेक्टर साहब ने यह कहते हुए खारिज कर दिया कि अब यह मुकदमा टाइम बार है, लगभग दस साल बीत चुका है, अब हम इसे नहीं सुन सकते हैं। तब माताजी सिविल कोर्ट जाने वाली हैं, क्या सिविल कोर्ट से माताजी को हिस्सा मिल जाएगा? उत्तर में मुझे कहना है ठाकुर देवदास साहब, निश्चित तौर पर हिस्सा मिलेगा।
कोई भी परिवार अपने हिस्सा बांटने के लिए समय का निर्धारण नहीं करता, यानी संपत्ति में हिस्सा के लिए कोई लिमिटेशन एक्ट नहीं लगता। कलेक्टर ने यह कर कर गलती की, दस साल से ज़्यादा हो गया है, हम ऐसी परिस्थिति में आपकी माताजी को हिस्सा नहीं देंगे। उनका आदेश गलत था। सिविल कोर्ट में आपके माताजी को अपने पिता की संपत्ति में हिस्सा मिलेगा। अगला प्रश्न है विशाल कुमार शाह का। इन्होंने अपने प्रश्न में कहा कि एक पति की दो शादी थी, पहली पत्नी मर गई, पति भी मर गए, तो क्या दूसरी पत्नी पति की संपत्ति को बेच सकती है? जी हाँ, विशाल कुमार शाह जी निश्चित बेच सकती है। क्योंकि एक पति के दो पत्नी थी, दोनों पत्नी मान्य होगी। क्योंकि पहली पत्नी के मरने के बाद दूसरी शादी की गई थी, दूसरी पत्नी को भी पूरा अधिकार है कि पति के मरने के बाद अपने पति के पैतृक संपत्ति को बेच दे, अगर उसके पास कोई बाल बच्चा न हो तब। अगला प्रश्न है पिंटू कुमार जी का, ये उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं। इन्होंने अपने प्रश्न के उत्तर में कहा, एक मुसमात औरत और उसके पति के बड़े भाई के नाम पर खतियान है। मुसमात औरत मर गई, उसके पास दो बेटी थी, तो अब उस ज़मीन का मालिक कौन होगा, मुसमात औरत या मुसमात औरत के पति का बड़ा भाई? उत्तर में मुझे कहना है पिंटू कुमार जी, उस मुसमात औरत का जो बड़ा भाई, पति का जो बड़ा भाई है, वह उस संपत्ति का मालिक होगा। उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड में लैंड रेवेन्यू कोड उत्तर प्रदेश का सेक्शन 108 ये कहता है कि विवाहित बेटियों को तीसरे दर्जे का उत्तराधिकारी माना गया है। पहले दर्जे में उत्तराधिकारी है पत्नी, विधवा पत्नी, बेटा, कुमारी बेटी या विधवा बेटी। दूसरे में अधिकारी हैं दोस्तों, उत्तराधिकारी हैं दोस्तों भाई, और तीसरे कैटेगरी में उत्तराधिकारी हैं बेटी, जो शादीशुदा बेटी हैं। आपका केस जो है दूसरे कैटेगरी का है कि विधवा की जो बेटियां थी उन लोगों की शादी तो हो गई थी, ऐसी परिस्थिति में विधवा के जो पति के बड़े भाई हैं वो उस संपत्ति के मालिक हो जाएंगे, न कि उनकी बेटी। तो इस तरह से दोस्तों मेरा क्वेश्चन आंसर सीरीज यहीं पर समाप्त हुआ। अब अगले वीडियो में, धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।